देहरादून का एक बोर्डिंग स्कूल, वहां पढ़ता एक ब्राइट यंग स्टूडेंट, वो बनता है स्पोर्ट्स कैप्टन, लेकिन उसका फिजिक्स ट्यूटर उसके drawing स्केचेस देखता है और उसे painting करते रहने को कहता है। अब आप सोच रहे होंगे स्पोर्ट्स, फिजिक्स, art, confuse मत होइए। कहने का सिंपल मतलब यह है कि जब आपकी किस्मत में कहीं पहुंचना लिखा होता है तो रास्ते घूमते घुमाते आपको सही मंजिल तक ले ही जाते हैं। जैसे अपनी सही मंजिल पे पहुंचे इंडियन contemporaryart के एक ग्रेट Vivan Sundaram. Vivaan का जन्म नाइनटीन फोर्टी थ्री में हुआ। The faculty of fine arts, M S university Baroda और स्लेड स्कूल ऑफ लंदन में इन्होंने art की शिक्षा प्राप्त की। इनका शुरुआती काम नाइनटीन सिक्सटीज़ में popart और काउंटर कल्चरल ज़ाइटगाइस्ट के प्रभाव में किया गया था। नाइनटीन सेवेंटीज़ में वे आर्टिस्ट के एक ग्रुप का हिस्सा थे जो एब्स्ट्रैक्शन डोमिनेटेड मॉडर्न इंडियन काम में लाए फिगरेटिव painting. नाइनटीन नाइंटीज़ में बाबरी मस्जिद डिमोलिशन और मुंबई राइट्स जैसी घटनाओं और जो उनका देश पर असर पड़ा, उसके चलते विवान ने मल्टीमीडिया इंस्टॉलेशन की ओर रुख किया। ये उनका रिस्पॉन्स था उस राजनीतिक उथल-पुथल का। ये इंस्टॉलेशन के साथ काम करने वाले पहले भारतीय कलाकारों में से एक हैं। विवान कई अलग-अलग मीडिया में काम करते हैं, जिसमें painting, sculpture, print making, photography, installation और वीडियो art शामिल हैं। उनका काम राजनीतिक रूप से सचेत और बेहद इंटरटेक्सचुअल है। वो लगातार सामाजिक समस्याओं, लोकप्रिय संस्कृति, धारणा, स्मृति और इतिहास की समस्याओं को संदर्भित करता है। विवान ने वैसे तो कई सोलो शोज किए हैं, पर वो काफी जाने जाते हैं कोलैबोरेशन के लिए। यही कारण है शायद कि painting बनाने की आइसोलेशन को उन्होंने त्यागना उचित समझा। समय के साथ एक जगह का आर्किटेक्चर और जिन लोगों ने उसे बसाया, जैसे फोटोग्राफर्स, क्राफ्ट्समैन, टेक्नीशियंस, ऑडियंस, वो सब उनके लिए महत्वपूर्ण बन गया। विवान के कई रीसेंट प्रोजेक्ट्स हैं जिनमें उनकी भूमिका एक ऑर्गेनाइजर, एक कंडक्टर, एक क्यूरेटर की है, जो कंटेम्प्रेरी ग्लोबल इश्यूज को एड्रेस करती है।